हलो गाइस वेलकम टू माई ब्लॉग और मैं निकल चुका हूँ अयोध्य के लिए राम जन्म भूमी और वहाँ पर दर्सन करूंगा और गूमूंगा तो कैसी योध्या लगती है सामको और दिन में मैं देखने वाला हूँ और आप सबको दिखाने वाला हूँ गाइस मैं अब हम लोग जाएंगे यहाँ से डिर्क्राइट अब हम लोग जाएंगे यहाँ से डिर्क्राइट तो गाइस जै स्री राम मैं पहुच चुका हूँ अयुद्या स्री राम जर्म भूमी तो यह मेरे पीछे आप देख रहे हो इसको कहते हैं नया घाट या राम पैड़ी इसरी है तो गाइस अभी मैं डिरेक्ली पहले यह ब्रीज के उपर ही आया हूँ सर्यू नदी के ब्री जगह है और यहां पर मैं साम तक रुखने वाला हूँ तो देखता हूँ यहां का लुक कैसा होता है जातर यह पुल के उपर से ही सारा लुक दिखता है और साम को यहीं पर आकर लोग फोटोज वीडियोस निकाल दें तो गाइस मैं पहुच चुका हूँ सर्यू घाट पर इसको कहते हैं राम पेड़ी तो यहां पर बहुत सारी बोटिंग हो रही है तो बोटिंग में जाके लोग सर्यू नदी घूम रहे हैं कुछ लोग तो वहां आगे तक चले गए तो बहुत ही बढ़िया पावन वातावरन लग रहा है सब लोग स्टान कर रहे हैं सर्यू नदी में तो हम भी अभी राम पेड़ी पर गुमें अभी जाएंगे हनुमान गड़ी और जन भूमे के पाविए है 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 काफी दिख रहे हैं यहां पर अनुमान गड़ी के अंदर मेरी पीछे देख रहे हो यह है है यह गेट है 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 तो गाइस चलते हैं मैं पहुच चुका हूं हनुमान गड़ी मंदीर यहां पर हमान जी का मंदीर है बहुत ज्यादा ही भीड़ है आप देख लो चलते हैं तो गाइस मैं अनुमान गड़ी मंदिर पर पहुंच को और मैंने दर्फन कर लिया है बहुत ज्यादा ही कंजिस्ट्र पहुंच आदा है भी इसके लिए थोड़ी देरी में रुखने का होता नहीं मिल रहा है बट मैंने कुछ थोड़ा वह थीडियो बनाया है जो मैंने आपक पर विए चलता हूँ तो गाइस मैंने हनुमान गड़ी मंदिर में दिर्फन कर लिया है अब मैं जा रहा हूँ हूं तो स्री राम जन भूमी पर तो बहुत ज्यादा ही में रूट पर बहुत ज्यादा ही जाम लगा हुआ था तो हम लोग अभी आयोध्या के गलियों में तो पहुजते हैं वहाँ पर देखते हैं और वहाँ पर वीडियो फोटोस वगेरा सब कुछ मना है तो वहाँ का वीडियो फोटोस नहीं हो पाएगा वैस उसके लिए आपको खुद आना पड़ेगा जन भूमी अयोध्या में तो गाइस मैं जा रहा हूं स्री राम जन भू पर लगाया है यह जन भूमी की जगह है यहां से पुरा फेरी लगाते हैं तो हम लोग अभी जाएंगे बट हमको फोटोस मोबल पर स्बैक वगरा सब हमको रखना पड़ेगा लॉकर में तो गाइस मैं पहुच चुका हूँ अमावा राम मंदिर में यह देखो यह मंदिर है बहुत लोग बैठें यहां पर तो दो यहीं पर हमारे गैज़ेस रख ले जाते हैं लोकर में और यहीं जन भूमी की एंट्री मिल गाइस यह देख रहो यह है कनक भुवन तो हम यहां पर जाने वाले भी दर्शिन करने के लिए झाले बाइस झाले बाइस झाल झाल मेरे पेची ये देख रहे हो, ये फुरा कनक भावन है ये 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 द्रसरत महल है, तो अभी हम इसमें जार के अंदर और दरसन करेंगे, कि यहां पर भविश्य वानी दिखाई जा रही है कि तो गाइस यह मैं अंदर पहुंच चुका हूं यहां पर काफी स्पेस है कि अधर भी है गाइस यह हनुमान गड़ी जगमगाते हुए मेरा मन नहीं किया कि इतने दूर आया और खाट पेना हुँ रात को तो मैं फाइनली आ गया बहुत ज़्यादा ट्राफिक था फुलिस वालोन आने ने दिया हो तो गलियों में से गूगल मैप का यूज करके मैं आया यहां तक तो गाइस बहुत ही ऑश्म लग रहा है मतलब वीडियो में तो आपने सबने देखा हो और यह सब नाव चल रहे हैं तो गाइस यह रहा ब्रीज इतना ओसम लग रहा है और है रेलवे का ब्रीज झाल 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 झाल